तो hello friends, welcome my YouTube channel. तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि paramedical या paramedical डेंटल में हम कितने नंबर लाएं ताकि जो हमारा एंट्रेंस एग्ज़ाम है क्वालिफाई हो जाए। ठीक है, इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि कितने नंबर लाए, कितना रैंक हमारे लिए बहुत अच्छा है और कास्ट बाई के अनुसार हम लोग जानेंगे। ठीक है, कास्ट बाई के अनुसार। तो अगर अभी तक से आप हमारे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को ऑन कर दे ताकि मैं जब भी paramedical से रिलेटेड न्यूज़ या इससे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को अपलोड करूँ तो आपके पास नोटिफिकेशन मिल जाए। ठीक है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों नंबर और रैंक को जानने से पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि paramedical जो एंट्रेंस एग्जाम होता है वो कितना क्वेश्चन पूछा जाता है। तो वो क्वेश्चन नब्बे क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, नब्बे क्वेश्चन पूछा जाता है और प्रत्येक क्वेश्चन कितना का होता है, पाँच नंबर का होता है। तो आपका कितना नंबर का हो गया, साढ़े चार सौ नंबर का आपका क्वेश्चन होता है, जिसमें आपको हो जाएगा जनरल साइंस यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी। देखिए दो हज़ार अट्ठारह में पहले दोस्तों फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी सभी अलग अलग पूछते थे, लेकिन दो हज़ार उन्नीस से जनरल साइंस कर दिया है। ठीक है, क्या कर दिया है, जनरल साइंस, यानी कि आपका जो एग्ज़ाम होगा उसमें पीसीएम हो जाएगा, पीसीबी सॉरी पीसीबी हो जाएगा, यानी कि जनरल साइंस हो गया है। ठीक है, अगर आपको पूरा सिलेबस का वीडियो चाहिए चैप्टर वाइज तो आप हमारे वीडियो के नीचे कमेंट करें तो मैं उसका वीडियो ज़रूर बना दूंगा। ठीक है, अब बात करते हैं कि जो एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है उसका कटअप आता है या रैंक आता है। ठीक है, बात करते हैं कटअप और रैंक। तो बहुत सारे वीडियो में क्या है, कटअप को बताया गया है। तो दोस्तों मैं इस बात को बता दूं कि जो हमारा ये पीएम या पीएमडी का जो एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है, बिहार कंबाइंड एग्जामिनेशन बोर्ड के द्वारा जो लिया जाता है, उसका कोई कटअप नहीं निकलता है। ठीक है, कटअप नहीं होता है, इसका रैंक होता है। क्या होता है, रैंक होता है। रैंक का मतलब समझिए कि आप जितना ज़्यादा क्वेश्चन क्वेश्चन जितना ज़्यादा हल करिए और जितना ज़्यादा नंबर लाइएगा उतना ही आपका ज़्यादा रैंक सॉरी कम रैंक होगा। ठीक है, कम रैंक होगा। ठीक है, अब रैंक को पहले समझ लीजिए कि रैंक होता क्या है। ठीक है, देखिए रैंक दो टाइप्स में होते हैं। आप लोग रैंक को समझिए, बहुत लोगों को यहाँ पे कन्फ्यूजन होता है। मान लीजिए किसी एक बच्चे का पाँच सौ रैंक आता है, किसी का साढ़े तीन सौ रैंक आता है। ठीक है, तो रैंक किसका ज़्यादा हुआ, रैंक किसका बेहतर हुआ, बेस्ट हुआ, तो साढ़े तीन सौ वाले कम, जिसका ज़्यादा कम रैंक रहेगा उसका बेस्ट रहेगा। इसका एडमिशन बहुत जल्दी होगा, बेस्ट कॉलेज मिलेगा और बेस्ट ट्रेड मिलेगा। ठीक है, और इसका बहुत ही देर से होगा लेकिन होगा, इसका भी होगा अगर सीट बचेगा तब। ठीक है, सीट रहेगा तब होगा, और इसको भी लेकिन उतना बढ़िया ट्रेड और कॉलेज नहीं मिल पाएगा। अगर आपको paramedical में कितने ट्रेड हैं, ठीक है, ट्रेड paramedical, paramedical डेंटल में कितने ट्रेड हैं, इसके बारे में आपको जानकारी चाहिए तो आप हमारे वीडियो के नीचे कमेंट करिए कि सर ट्रेड का वीडियो बना दीजिए। ठीक है, तो देखिए मैं इसका अंदाज़ा से बता देता हूँ मोटा मोटी कि पीएम का जो पीएम का मैं बात कर रहा हूँ, यानी paramedical डेंटल का जो कोर्स है उसमें लगभग लगभग 25 से 26 से ऊपर ही कोर्स है, ठीक है, जिसमें पहला सबसे बेस्ट कोर्स माना जाता है नर्सिंग का, ठीक है, नर्सिंग का, और दूसरा आता है आपका एक्सरे का। इसी तरह से बहुत सारे हैं। अगर आपका इसका वीडियो चाहिए तो आप हमें कमेंट ज़रूर करिए, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं 2019 के अनुसार कटअप को, ठीक है। देखिए 2019 के अनुसार जो रैंक हुआ था, ठीक है, आप लोग को पहले मालूम होना चाहिए कि इसका कटअप नहीं निकलता है, ठीक है, कट ऑफ नहीं निकलता है paramedical का, इसका केवल रैंक होता है। देखिए तो दोस्तों 2019 की बात करें, 2019 में 2019 में अगर 2019 से 2020 के एग्जाम के कंपैरिजन करें कि रैंक हमें कितना बढ़िया लाना होगा ताकि मेरा एडमिशन हो जाए, ठीक है। तो मैं जनरल वाले की बात करूं तो जनरल वाले को लगभग 75 क्वेश्चन बनाने होंगे, मिनिमम 75 क्वेश्चन बनाने होंगे तभी उनका जा कर के एडमिशन होगा, ठीक है। जनरल वाले के इससे ज़्यादा बनाएंगे तो बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छा ट्रेड मिलेगा, इससे हैगा कि आप पास हैं, ठीक है। यहाँ से क्या है, आप केवल पास हैं, आपको कॉलेज बढ़िया मिल जाएगा, ठीक है। अब बात करें ओबीसी ईबीसी एक ही होता है, ठीक है। ओबीसी ईबीसी की बात करें तो ईबीसी की बात करें तो इसका क्वेश्चन लगभग आपको 70 क्वेश्चन बनाने होंगे, ठीक है। मिनिमम कितने क्वेश्चन बनाने होंगे, तो मिनिमम आपको 70 क्वेश्चन बनाने ही होंगे, तभी आपका जा कर के आप पास हो पाएंगे एंट्रेंस एग्जाम में, ठीक है दोस्तों। चलिए अब बात करते हैं कि इसका एससी और एसटी वाले का, ठीक है। एससी और एसटी वाले के लिए बहुत ही अच्छा है, उनको लगभग तो लगभग 55 क्वेश्चन मिनिमम बनाने होंगे, ठीक है। कितने 55 क्वेश्चन बनाने होंगे तभी उनका, उनका जाकर के एडमिशन होगा। और ये मैं केवल 2019 के अनुसार बता रहा हूँ, केवल 2019 के अनुसार 2020 के लिए बना रहा हूँ। और ये, ये जो कटअप मैंने बताया, यानी कि जो रैंक बताया, अगर इससे आप इससे कम भी हो सकता है और इससे ज़्यादा भी हो सकता है, क्योंकि ये कंपटीशन एग्जाम है, ठीक है। क्या कंपटीशन एग्जाम है, अगर कंपटीशन एग्जाम की बात करें तो आप जितना ज़्यादा नंबर लाओगे उतना ही ज़्यादा बेस्ट आपको कॉलेज मिलेगा, ठीक है। आपको क्या बेस्ट कॉलेज मिलेगा और बेस्ट आप लोग पढ़ाई कर पाएंगे, बेस्ट ट्रेड भी मिलेगा, ठीक है, बेस्ट ट्रेड भी मिलेगा आपको। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा, आपको अगर आपको कहीं भी दिक्कत हुआ होगा तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों।